जलती चुभती धूप और लू के थपेड़ों को अगले पाँच दिनों के लिए भूल जाइए, क्योंकि lucknow मौसम केंद्र की ओर से Uttar Pradesh के लोगों के लिए एक राहत भरी खबर सामने आ रही है। अभी तक पिछले तीन दिनों से Uttar Pradesh में रुक रुक कर बारिश हो रही थी, पूर्वी हवाएं चल रही थीं, जिस वजह से प्रदेश के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की गई। अब यही सिलसिला आगे भी जारी रहने वाला है, क्योंकि lucknow मौसम केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक Mohammad Danish की माने तो पूर्वी हवाओं का असर Uttar Pradesh पर अगले पाँच दिनों तक रहेगा, जिस वजह से मौसम में नमी बनी रहेगी और तो और Uttar Pradesh के Bundelkhand क्षेत्र के साथ ही Bahraich और इसके आसपास के जिलों में बूंदाबांदी होती रहेगी। प्रदेश के दूसरे जिलों में बादल छाए रहेंगे, जिस वजह से लोगों को भीषण गर्मी और लू के थपेड़ों से राहत मिलेगी। फिलहाल ताप लहर का भी अब कोई चेतावनी Uttar Pradesh के लोगों के लिए नहीं है, बल्कि Uttar Pradesh में अगले पाँच दिनों तक 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेंगी और लोगों को भीषण गर्मी से पाँच दिनों तक राहत मिलने वाली है। आपको बता दें कि पिछले तीन दिनों से Uttar Pradesh में lucknow समेत विभिन्न जिलों में मौसम सुहावना बना हुआ है। पूर्वी हवाएं चल रही हैं और मौसम में नमी बनी हुई है, जिस वजह से लोग जहां अभी तक शाम को ही घर से बाहर निकलते थे, पार्कों में शाम और रात को भीड़ नजर आती थी, तो वहीं अब दिन में भी लोग चिड़ियाघर समेत अलग-अलग पार्कों में घूमते हुए नजर आ रहे हैं। सुनसान और वीरान पड़ी सड़कें भी अब दोपहर के वक्त लोगों से गुलजार नजर आ रही हैं। फिलहाल आपको बता दें कि lucknow मौसम केंद्र की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक अगले पाँच दिनों तक Uttar Pradesh में रुक रुक कर बारिश होती रहेगी, पूर्वी हवाएं चलती रहेंगी, जिस वजह से मौसम में नमी अब बरकरार रहेगी। lucknow मौसम केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक Mohammad Danish के मुताबिक अगले पाँच दिनों के बाद मौसम कैसा रहेगा इसकी मॉनिटरिंग की जा रही है, क्योंकि अभी पूर्वी हवाओं का असर बरकरार है और यह पाँच दिनों तक बना रहेगा। अगले पाँच दिनों बाद अगर मौसम में कोई बड़ा बदलाव होगा तो उसकी भी मॉनिटरिंग lucknow मौसम केंद्र की ओर से की जा रही है। फिलहाल बात करें Uttar Pradesh की राजधानी lucknow की, तो यहाँ का पिछले दिनों अधिकतम तापमान बयालीस डिग्री सेल्सियस पहुंच गया था। लू के थपेड़े चल रहे थे और ताप लहर की भी चेतावनी थी। सड़कों पर दोपहर बारह बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक बहुत कम ही लोग बाहर निकल रहे थे, लेकिन अब मौसम में आए इस बड़े बदलाव की वजह से यहाँ का मौसम भी सुहावना हो गया है। अधिकतम तापमान में तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की गई है। lucknow से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, local18।